हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Stock Bull Cryptoking चैनल में। दोस्तों आज मैं बात कर रहा हूँ रिटेल फेवरेट और दोस्तों मीम स्टॉक के बारे में। जी हाँ दोस्तों दोस्तों इस शेयर में आज चार परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। जो इंटरडे के इन्वेस्टर्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा मुनाफा आज इस शेयर में हो चुका है। और साथ ही दोस्तों इस शेयर के एक्सपेक्टेड फोर क्यू फोर के रिजल्ट आ चुके हैं, जो कि मोतीलाल ओसवाल जो कि एक बहुत बड़े इन्वेस्टर है, उनका कहना है कि इस शेयर में कुछ इतना उन्होंने एक प्रोडक्शन बताई है कितना नेट प्रॉफिट हो सकता है और कितना इंक्रीमेंट रहेगा क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बेसिस पर और ईयर ऑन ईयर के बेसिस पे। तो दोस्तों आज आपको ये सब मैं बताने वाला हूँ। उसके साथ ही दोस्तों इस शेयर का पूरा एनालाइजेशन हम करेंगे कि इस शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या है और दोस्तों इस शेयर को बाय कॉल रेटिंग करनी चाहिए फिर नहीं करना चाहिए, ब्रोकरेज फर्म की क्या राय है, कितना टारगेट रहने वाला है, ये सब आज आपको मैं बताने वाला हूँ। इसलिए दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहनी है, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करेंगे। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ आईटीसी लिमिटेड के बारे में। आज दोस्तों इस शेयर में चार पॉइंट इकहत्तर परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। फिलहाल ये शेयर दो सौ अड़सठ पॉइंट पचहत्तर रुपये पर ट्रेड कर रहा है। इंट्राडे के आज इन्वेस्टर को काफ़ी ज़्यादा मुनाफा देखने को मिला है। लगातार दोस्तों शेयर में पूरा बूम देखने को मिला है, जो इसका ग्राफ है पूरा स्ट्रेट फॉरवर्ड जा रखा है। अगर फाइव डे के रिटर्न्स की बात करें दोस्तों सिक्स परसेंट की रिटर्न देखने को मिली है। दोस्तों ये शेयर्स लॉन्ग टर्म के लिए बेस्ट रहते हैं। अगर आप इन शेयर को शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हो तो कुछ फ़ायदा नहीं है, इसलिए दोस्तों अगर इन्वेस्ट करना चाहते हो तो लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर इन्वेस्ट करें। अगर वन मंथ के रिटर्न्स की बात करें दोस्तों सत्रह परसेंट की तेज़ी हमको शेयर में देखने को मिली है। सिक्स मंथ्स की बात करें दोस्तों बारह पॉइंट नब्बे परसेंट की तेज़ी हमको देखने को मिली है। दोस्तों ये जो शॉर्ट टर्म की रिटर्न्स हैं ये तो घटती बढ़ती रहती है, लेकिन दोस्तों अगर हम दोस्तों बात करें कि वन ईयर के रिटर्न्स की तो दोस्तों छब्बीस पॉइंट ग्यारह परसेंट की रिटर्न देखने को मिली है। और दोस्तों पाँच साल की बात करें दो पॉइंट की इसमें माइनस देखने को मिला है, करीब दो परसेंट गिरावट शेयर में हमको देखने को मिल गई। अगर दोस्तों मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो चौदह सौ छियासी परसेंट रिटर्न देखने को मिली है, जो कि शेयर को करीब बीस बाईस साल हो चुके हैं। हालांकि दोस्तों इस शेयर में कोई भी ज़्यादा इतना इंक्रीमेंट नहीं हुआ है, लेकिन दोस्तों फिर भी इस शेयर को इतना ज़्यादा फर्स्ट पर रखा जाता है, इतना ज़्यादा स्टॉक न्यूज़ पर रखा जाता है कि दोस्तों ये शेयर अच्छा खासा बुलिश भी दे देता है। अगर दोस्तों बात करें शेयर के मार्केट कैप की तो तीन लाख तीस हज़ार करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप है। वहीं दोस्तों इसका फिफ्टी टू वीक्स का ही दो सौ अड़सठ पॉइंट पचासी का, जो कि दोस्तों आज ही ये जा चुका है। आज दोस्तों इस शेयर ने फिफ्टी टू वीक्स का हाई टच कर लिया अपना। और दोस्तों बात करें इसके लो की, दोस्तों एक सौ निन्यानवे रुपये का इसका लो है। अब दोस्तों जैसे ये हाई पर आ चुका है, लेकिन दोस्तों क्यू फोर के रिजल्ट्स के प्रोडिक्शन के हिसाब से इस शेयर के काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स रहने वाले हैं, जिसके वजह से दोस्तों इसका जो शेयर प्राइस अभी और बूम पे जा सकता है। अब सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूँगा स्टॉक के शेयर होल्डिंग पैटर्न की, क्योंकि दोस्तों कभी भी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करो तो पहले किसी भी शेयर्स के हमेशा शेयर होल्डिंग पैटर्न को जरूर चेक कर लिया करें। दोस्तों इस शेयर में प्रमोटर्स की कोई भी हिस्सेदारी नहीं है, उन्होंने अपने सारे शेयर्स को हटा रखा है, अपने होल्डिंग्स को ख़त्म कर रखा है। बात करें फॉरेन इन्वेस्टर्स की, तो दोस्तों उन्होंने बारह पॉइंट अड़तालीस परसेंट की हिस्सेदारी इस शेयर में कर रखी है, जिस हिसाब से उन्होंने एक अरब तिरानवे करोड़ सड़सठ लाख उनतालीस हज़ार दो सौ तिरासी शेयर्स को होल्ड कर रखा है। अगर दोस्तों बात करें डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की, तो दोस्तों उन्होंने पाँच अरब आठ करोड़ छब्बीस लाख सत्तानवे हज़ार छः सौ इकतीस शेयर्स को होल्ड कर रखा है, जिससे उनकी हिस्सेदारी इकतालीस पॉइंट उनतीस परसेंट की हो जाती है। और दोस्तों इसी के अंदर है म्यूचुअल फंड का इन्वेस्टमेंट। जी हाँ दोस्तों, डोमेस्टिक के अंदर है, जो कि उन्होंने दस पॉइंट सत्तर परसेंट की हिस्सेदारी कर रखी है, जिस हिसाब से उन्होंने एक अरब इकतीस करोड़ तिहत्तर लाख तेईस हज़ार चार सौ बावन शेयर्स को होल्ड कर रखा है।
और दोस्तों अदर्स की बात करें तो उन्होंने इस शेयर में छियालीस पॉइंट तेईस परसेंट की हिस्सेदारी कर रखी है, जिस हिसाब से उन्होंने पाँच अरब सत्तर करोड़ बत्तीस लाख एक हज़ार दो सौ सड़सठ शेयर्स को होल्ड कर रखा है। दोस्तों बात आती है डी I I और एफ I I में कंपैरिजन। तो दोस्तों अगर फॉरेन इन्वेस्टर्स ज़्यादा होते हैं तो उस शेयर में लॉन्ग टर्म के ज़्यादा चांसेस होते हैं, लेकिन दोस्तों म्यूचुअल फंड में भी इन शेयर में काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्ट कर रखा है। और दोस्तों कभी भी आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हो हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए ही जो उनके मैनेजिंग डायरेक्टर होते हैं, जो मैनेज करते हैं इस चीज़ को म्यूचुअल फंड को, वो हमेशा लॉन्ग टर्म शेयर्स पर ही इन्वेस्ट करते हैं। इसलिए दोस्तों इस शेयर के लॉन्ग टर्म के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं ग्रोथ होने के। दोस्तों अब मैं बात कर रहा हूँ इसके क्यू फोर के रिजल्ट्स की जो कि एक्सपेक्ट किए जा रखे हैं। तो दोस्तों ब्रोकरेज हाउस ने इनको एक्सपेक्टेड किया गया है, उनका कहना है कि नेट प्रॉफिट जो रहने वाला है वो चार हज़ार छिहत्तर करोड़ रुपये का रहेगा, जो कि आठ पॉइंट सात परसेंट बढ़ेगा ईयर ऑन ईयर बेसिस के हिसाब से। और दोस्तों जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस हिसाब से करीब एक पॉइंट नौ परसेंट गिरेगा। जी हाँ दोस्तों, ये एक्सपेक्टेड है, अभी रियल जो कंपनी के क्यू फोर के रिजल्ट्स हैं वो अभी नहीं आए हैं। और दोस्तों इनका कहना है कि नेट सेल्स में जो एक्सपेक्ट किया जा रखा है वो इंक्रीज होगा फोर पॉइंट वन परसेंट से ईयर ऑन ईयर बेसिस के हिसाब से, और दोस्तों डाउन होगा क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बेसिस हिसाब से बारह पॉइंट सात परसेंट से, जो कि नेट सेल रहने वाली तेरह हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ रुपए की रहने वाली है अकॉर्डिंग टू दोस्तों मोतीलाल ओसवाल। कि earning before interest and tax and depreciation amortization की बात करें, यानी E B I T D A की बात करें तो उनका राइज होगा करीब बारह पॉइंट चार परसेंट से ईयर ऑन बेस के हिसाब से, और दोस्तों जो डाउन होगा क्वार्टर के हिसाब से वो वन पॉइंट फोर परसेंट से होगा, जो कि हिसाब हो सकता है पाँच हज़ार उनतीस करोड़ रुपये का। तो अब कुछ सवाल उठते हैं कि क्या इस शेयर में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहिए, ये कंपनी कैसी है और दोस्तों इसका टारगेट क्या रहने वाला है। तो सबसे पहले दोस्तों बात करा देता हूँ टारगेट की। तो एच डी एफ सी सिक्योरिटी जो कि एक ब्रोकरेज फर्म है, उनका कहना है कि इस शेयर में दो सौ पचास रुपये तक का हमको टारगेट देखने को मिल सकता है, जो कि दोस्तों उन्होंने टाइम पीरियड बताया वन ईयर का। और दोस्तों अब उनकी बात आ रखी है कि ये लॉन्ग टर्म में हमको इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। दोस्तों ये कंपनी फंडामेंटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और दोस्तों ये कंपनी आपको लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा रिटर्न दे सकती है, एज मार्केट यील्ड के हिसाब से तो ज़्यादा ही रिटर्न आपको दे सकती है। ये कंपनी काफ़ी सही है अगर आप शेयर में इन्वेस्ट करोगे, लेकिन दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना और साथ ही दोस्तों कभी भी Share Market में इन्वेस्ट करो तो पहले खुद से ज़रूर एनालाइज कर लेना, खुद से कंसिडर करके खुद के दम पर ही इन्वेस्ट करना। चलिए दोस्तों वीडियो को एंड करते हैं। अगर आपको न्यूज़ अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना।